नमस्कार मित्रान्यों, मी सम्भूराश खमकर्तुम्चे स्वागत करतू एक आच्चा स्पेशल वीडियो मदे, मित्रान्यों आपन सद्ध्याश्यकाई सीरीज घुणा लेले कि जचा मदे आश्यकाई बहन्नाट टेक्निकली और फंडामेंटली स्टॉक चे आपन चर्चा कर मित्रान्यों, आज आश्यकाई चे एक स्टॉक है कि जचा मदे आमाले एक ब्रेक आउट सापड लेला है, आणि आमाला चान वाटते है जवा एक आदा स्टॉक टेक्निकली ब्रेक आउट देतो, आणि त्याथले जचा फंडामेंटली पन लगीज बगदास्तो, आणि या बन्नाट वीडियो तुमच्या परिंत गिवून आलेलो, आऊद मित्रान्यों इन डिटेल्स अगली माईती आचा मड़ी दिलीले तुमाल लक्षा ठेवा, या वीडियो मदे तुम्माला समझेल कि सद्ध्याची कंडिशन आणि येनरा कालामधी र्याली या स्टाक मदे अग्डिया आर्धी माईती नियमी हानी करगास्ते, तर मित्रान्यों फुले जाने पर वी चानेलल आजून पन सब्सक्राइब करना सेलना, सब्सक्राइब करा आणि बेल आइकोनला प्रेस करा, अर्थार मित्रान्यों हाँ आच्छा स्टोक्च नाओ, लॉयड मेटल्स अन एनर्जी लिमेटेड, यादा कदाची बराज जानानी आचा नाव पना इकलन सेलन, पन मित्रान्यों फुम्पनी कशाप पतती ने काम करती हैं, डिटेल मधे माईती सांगनारे, आणि वीडियो श्यवट परेंत पा, करन कहीतरी एक्स्क्लोजीव मी तुम्माला याच्छा नार्मली चाड बगायला गिलातर, आमाला से दिसलोगी है का छान ब्रेकाउट लेवल मधी आए, आनि त्याच्छा नंतर नामल जानोले कि आच्छा वर काहीतरी आपने देवु शक्तोकर बराज देवु सान अंतर तन एका कन्सोलाडिशन फेज मोधून हा बाहरे तो है, आर्थात हास वीडियो मंचे कुटलाई खरीदी विक्रीचा कि वहा रिकेमेंडेशन आर्थार टिप्स नाइए, इन डिटेल कमपनी ची महत्यानी के स्टडी करून देनेचा एक साधा सिंपल हेतो है आमचा है आच्छा आमाले तुमी तुम्चा प्रॉपर स्टडी आमचा कर्ते मैं थोड़ा एच अचछा किया ला कायका यहा आचा मधे कम्पनी काय करते, मैनेफेक्चरिंग कम्पनी चे अक्तिविटी, कम्पनी चे रिवेण्यू कसा है, प्रोजेक्ट्स काय के द मैंचा अचिओन काड़ी शेर होल्डिंग बैटां मामी तपास लाह आच आणी फंडामेंटल सामी आचा मदे चो केले आशा आट गोष्टी यहोड़ा इन बन्नाट डिटेल मदे या विडियो मदे मी तुम्माला देनारे त्यामोड़ा शेवड परिंत्र टिक उनरा आणी हो महतवाची गोष्ट मजे चैनल आजुन पन सब्सक्राइब करना अशा महतवाची वीडियो जर मिज जाले तर चांगले चांगले कंपने तुम्चे रडार वरुन निगुन जातील मित्रा नो या कंपनी ची जर महती गहला गेला तर नॉर्मली इनकॉर्परेशन है कंपनी चे एककोणीशे सब्त्यातर चल जाले अज श्टील मैनिफेक्टरिंग कंपनी अर्था लॉयड मेटल्स एन एनरजी लिमेटेड या कंपनी चांगला प्रमोटर चा बाबत तर कंप चरिंग करते स्पोंज आयर्न, पावर जन्रेशन मदे आनि महत्वाची गोष्ट माइनिंग अक्टिविटीज मदे माझे ये तीन बिजनेस या कंपनी इकड़े आहे तक अनि याचा मोदून कंपनी मोटे प्रमाना मदे रिवेनी जन्रेट करा चा प्रेतन करता स्थे मित् तैचा उर थोड़ी चर्चा करूया, मात्वाची गोष्ट माला माहिते है का लार्जेश्ट कोल बेस्ट डायरेक्ट रिडूस आयर्न तेला डियारा आयासा बोल तत्ते महराष्ट्रा मदे चालुकेल जात्त गुगस विलेज मदे चंदरपूल जल्ल्ल्या मदे आनि पाहिला गेले आसेल, याचा मदे कैप्टिव पावर प्लांट याची कैपेसिडी जल्व पास 30 मेगावैट ची दोन हजार थेविस मदे आनि स्पॉंज आयर्न प्रोड़क्शन है पंचात्र टक्के ने वाड़ेले अप्रोग्जिमेटली जे दोन लाग चार हजार मेट्र मेट्रिक्टन वर आले लाएकिजे याचा अधी एक लाग सब्तर हजार मेट्रिक्टन मदे होता दोन हजार बाविस मदे मनजे कमपणी ची मैनुफेक्चरिंग कैपेसिडी वाड़ती है आनि खूप चांगल्या पतती है वाड़ती है याचा अंतर न पाहिला गेला आयर्न अधी आटिविटी जासता लक्षा ठेवा मात्वची गोष्टे आईर्न ओवर मदे इनांस्ट माइनिंग कैपेसिडी कमपणी ची 10 मिलियान टन्स है आनि यह चा मधे मात्वच गोष्टकाए 3 मिलियान टना पसुन कमपणी थिया वाड़वलेलिये मात्वची गोष्टे मा कमपणी कड़े 3.5 हेक्टर आयर्न ओवर्स यहा सूरजगर विलेज माहराष्टर मदे अपल्या माइनिंग साटी गेत लेला है लिच पिरेड हाँ पन्नास वर्शेच मदे 257 परेंत कमपणी थे माइनिंग करू शकते है बंजे बाला मोटा बिजनेस कमपणी ला एनारे उस कमपणी चे एकको निशाइशी साली विचार कराएंगे ला तर नवद मिलियन टन्स सा होता जे रिवालियोटेट आत्ता जाले ले एक शाइशी प्लस मिलियन टना मदे बितर नौशीत की बंणाट कमपणी काम कर दिये याचा मान आनकी ने गोश्ट पाहिला गेला से त माइनिंग साथे ने ऑपरेशन साथे वाँजी तेला आपन बोलतो जॉइन्ट वेंचुर एक कोना सोबत केले तर ट्रिवी नी अर्थमुवर्स प्राइवेट लिमिते अर्थार माइनिंग साथी ही कमपणी थानना काम करूं देते याचा मादे सूरजगर मादे ही कमपणी माहरास्था राज्या मादे सकाम करती है ती ते हे माइनिंग याग पमपनी था अर्चा कोड़ूं केले जाते याचा मादे माधे महत्वच जीवी च टार्गेट काए रिस्टार्ट करने और रैमप अपरेशन से एक मेट्रिक तना परें तेनना बारा महिना मादे आणि जोड़ पा संबर टक्या ने इंक्रीज के ले लिए यानि त्या सबसुड़ी कंपणी सोबद के ले लिए मित्रान नो मात्वाची गोष्टे कंपणीचे रिवेन्यू कोट ने तो स्पॉझ आयन मदुन मैनिफेक्ट्रिंग मदुन कंपणी ले ले लिएको निस्तक्या मिलतो पावर जेनरेशन मदुन देंटक्या मिलतो मात्वाची गोष्ट आयर्न ओवर माइनिंग मदुन अश्टाहक्तर डखे यवड़ा बला मोटा यहां कंपणी ला एचा मदे रिवेन्यू मिलतास तो यह अच्छा नंतर नमात्वाची गोष्टे कंपणी ने Expansion of Capacity and Modernization काई किल आये का नाये ते पन तुमाले एचा मदे सांको तर डायरेक्ट रिडूस्ट आयर्न है चावर जी कंपणी काम करती है यह कंपणी एक्सपंडिंग करती है 0.36 MTPA अर्तात मिलियंस आप टर्न्स पर आनम लक्षा ठेवा प्लान्स इंक्लूडिंग सेटिंग अप स्टिल मेकिंग फैसिलिटी विद कापेसिटी आप 3 MTPA लक्षा ठेवा यह उड़ी बली मोटी कैपेसिटी कंपणी आचा मदे वाड़ा होती है औके आनि मात्वाची गोष्टक आये L-E-M-E-L माझे यहाँ कंपणी चे नावाई लक्षा ठेवा तर यहनना ही कैपेसिटी वाडवाईची यह 45 MTPA परेंत मित्रा नो यह खुब मोटा कंपणी चे फुडचे आ यहना ने काड़ाची होरा ही जनाय करन ते सांगता की कंपणी किती उच्च पदावर क्यों एका मोटाय लेवल ला जाऊन बिजनेस करूशे क्टे क्या कंपानी चे मातवाची घोष्ट की पाउर प्लानचा 37 MW कैपेसिटी चे उपरेट करते और मातवाची घोष्ट 60 MW – 40 MW जन्रेशन चे पाउर प्लानच यहां चा अंडर कंस्ट्रक्शन मदेत मंजे त्या लव कर शुरू हो तील तीसरा मात्वाँ चा यह कंपणी ना फोकोस है स्लरी पाइपलाइन मदे ओके सिवेच चे पाइपलाइन अस्ततना तर त्या कंपणी एक्स्टेंड करती है 25 किलोमेटर परेंत हद्य चा कंडिशन ला डेवलपमेंट मदे हा प्रोजेक्ट आया चा मदे अनि मितर अनौशाब पत दतीने कंपणी खूब चान पत दतीने हा तीनी गोश्टीनों फोकोस करूं फड़े चाल लेलिये कंपणी चापकमिंग प्रोजेक्ट काये तर कंशरी स्टील प्लांट हा कंपणी चा जो आये तो मिनरल ब्लेस्टर स्टील प्लांट है जो कंशरी गडची रोली आपले जीते आये आनि DRI मैनेफेक्ट्रिंग एचा मदे केला जाते महत्वाची गोष्टे प्रोजेक्ट्च एम काये चा मदे employment opportunity आनि इंडियाज infrastructure growth मदे हैंस main targeted development करने मित्रा नो याचा नंतर नो शग्ले आत महत्वाची गोष्ट आपनजर पाहिला गियेले तर मित्रा नो है का पाहिचे आपनाल तर कंपणी ची growth capacity आपनाले चा मुदुन समझते मित्रा नो शग्ले डेटामेटिक जासते कारन आमी इंडिटेल मदे महत्वाची देने चा प्रेतन या वीडियोज मुदुन करतो है मनन तुमाला ही इंडिटेल महत्वाची देतो है प्लाइन चा मदे कंसारी मदे जो आपने गडची रूली मदे तो अचा मदे देनची डेराई ची capacity सत्तर हजार MTPA सुरजगर गडची रूली राज्या मदलेश आज़ोने ठीका नहीं कि जीटे आनने आयरनो वर चा 10 MTPA चा मौटा प्रोजेक्टे देनचा आणि महत्वाची गोष्टो गोवे मदे पन ती आये पेलेट्स मदे जीथे दे दोन MTPA चा प्रोडोक्शन करता चा एक स्ट्राटेजिक पाटनर्शी पही तैंची आचा मदे पेलेट्स बरोबर तो अश्या पददिने कंपनी चान आप्रेशन्स करती है आणि इन डिटे आणि में नेट वर्थ कंपनी ची 27 टक्के पुलर्ज अलेलें इबिट ता जो है कंपनी चा तो पन 456.8 टक्के ने वाड लेला है जित सांगली गोष्टे मित रहन्नो आथा बैलन्स शीट से जर विचरतालना तर कंपनी के असेट 145.8 टक्के वाड लेले आहेद फिक्स अस पन 46 टक्के ने वाड लेले त गरंट असेट इंक्रीज जोल पास 217.7 टक्के लाइबिलिटी च पन याचा बरोबरस वाड तया कमी होना गर्ज जासता पन थोड़े वाड देत करने एक्सपांशन चालो है यादा कादा ची तेचा मोले हाई लाइबिलिटी वाड लेले आत ट्रेड मधून रिसेवेबल्स कम्पणी चे तीन पॉंट सब्विष्ट क्या आएद आने ट्रेड मधून कम्पणी चे पेबल जासता ते 390.7 टके आहे मित्रान तर अश्या पद दितिने आए थोड़े ट्रेड रिसेवेबल्स आजोन थोड़े जासता असना बेनिफिटे तर पॉब्लिक डे 30.7 टके चे अचा मधी होल्डिंग है अधर्स जे आएद अचा मधी इंस्ट्यूशन सासते लिया फाय डिया तर अचा कर एक टक आए फक्त प्रमोटर्स कडे पासर्ष्ट के हिसे दारी पासर्ष्ट पान तीन तक्के मांच बली मोटी हिसे दारी प्रमो अन इक्विटी नौत पांट अटरी चालिस तके देप्ट कमपणी वर फक्त अटर पांट बैंशी कोटी है जे नौर्मल है जासता नाई है फेस्ट वैल्यू कमपणी ची एक चे स्टोक चा पी रेश्वा है चोविस पायंट रेशस्ट इंस्ट्रियल पी आए 16 पायंट एक 17 टके और बुक वैल्यू कमपणी ची थ्रे चालिस तर मित्रा नो हेओ था कमपणी ची इन डेटल फंडामेंटल अनलसिस तर मित्रा नाशा पड़ दिने आमी जी तुम्हाला यास कमपणी ची इन डेटल महाती दिली लॉयड कमपणी बाबद थी कमपणी एक मेटल सेक्टर प्रमानिक प्रेतनास तो तुम्हा प्रेंदाशी इन डेटल मेदे वीडियो गेवन यहने वीडियो कसा वाटला नाथे प्लीज सग्रैनी कमेंट करून कलवा अनि महत्वाची गोष्ट वीडियो अवड लाथ लाएक करून शेर कराले विस्रूनाका अनि आशा गोष्टी अचे अच्छी गोष्टी नाववद ला संपलक साथा आने आमची टीमसी आटेट करा अनि अधिक मेटी साथा आमची शोचल मेडिया हैंदेल स्पन फॉलो कराले विस्रूनाका थैंक यू सो मच